आपका स्वागत है। मैं मोहम्मद यासीन। हम TROMBAY KOLIWADA गांव जो फिशरिंग का एक इलाका पड़ता है वहाँ पर आज मौजूद है। यहाँ पर बहुत सारे इकदामात इन्होंने उठाए हैं कोरोना को लेकर। जब से लॉकडाउन हुआ है इन्होंने बहुत सारी कोशिशों को अंजाम देने की कोशिश की है। आइए हम इन लोगों से जानते हैं कि क्या-क्या इकदामात उन्होंने उठाए। पर बहुत सारे फिशरमैन रहते हैं जो यहाँ पर जो है, आ, TROMBAY का एक कॉर्नर का इलाका पड़ता है, जो डेली बेसिस पे यहाँ पर फिशिंग की जाती है। हम उसी इलाके के अंदर मौजूद है जहाँ पर, आ, श्री साई गणेश चैरिटेबल ट्रस्ट यहाँ की एक एनजीओ है जो एक बड़े मुकाम पर काम कर रही है। आ-, आइए हम उन लोगों से जानते हैं, यहाँ पे कुछ साहब मौजूद है जो उस कमेटी के मेंबर है, उन लोगों से जानते हैं कि क्या-क्या इकदामात उन्होंने जब से कोरोना की वजह से हिंदुस्तान के अंदर लॉकडाउन हुआ है, क्या-क्या इकदामात उन्होंने उठाए हैं। आइए हम इन लोगों से जानते हैं। सर आपका नाम?
मेरा नाम दीपक मोरे है, मैं यहाँ का रहवासी हूँ।
सर, सर आप लोगों ने ये जब से कोरोना की वजह से लॉकडाउन हुआ है तो आपकी एनजीओ की तरफ से जो साई, साई गणेश चैरिटेबल ट्रस्ट है उनकी तरफ से आप लोगों ने यहाँ पर क्या-क्या काम किए है?
देखिए, यहाँ पे साई गणेश ट्रस्ट है, अ, चेरेश्वर मित्र मंडल है, कोली किंग्स है और काफ़ी सारे एन जी ओस इस गांव में, व-, तुर्भे मच्छीमार सोसाइटी है जो कि हमारे ये अभी, अ, पदाधिकारी है उनके, ये सब लोग यहाँ पे, अ, एक साथ मिलके मेहनत कर रहे हैं। आज हम लोग ने जब से चालू हुआ, हम लोग ने सबसे पहला काम ये किया कि हमारे जो गांव में जो एंट्री है वहाँ पे हम लोग ने बैरिकेड्स लगा दिए कि गांव का कोई भी आदमी बाहर नहीं जाए और बाहर का कोई भी आदमी अंदर नहीं आए, जिसकी वजह से हम लोग को कुछ भी तरीके से तकलीफ़ हो गांव के अंदर। अच्छा, जब गांव के आदमी जब भी बाहर नहीं जाएंगे तो उनके लिए जो फैसिलिटी गांव में अवेलेबल करनी चाहिए, जबकि आप अनाज हो, भाजी हो, जो मेडिकल की फैसिलिटी हो, वो सब फैसिलिटी हम सब लोग के जो एन जी ओज़ है, यहाँ के कार्यकर्ते हैं, यहाँ के लोग हैं, हमारे सब कार्यकर्ते लोग हैं, उन्होंने मिलके इसकी सब अरेंजमेंट की। हमारे गांव के कोई भी आदमी को किसी भी तरह की कोई तकलीफ़ नहीं हुई। आज हमारा यहाँ पे भाजी का जो हम लोग नो प्रॉफिट नो लॉस पे मार्केट से भाजी लेके आके हम लोग देते हैं, कांदा बटाटा से लेके सब, जो दो घंटा दुकान खुला रखते हैं मार्केट के, जो जीवनावश्यक वस्तु जिनको बोलते हैं, वो सब चीज़ चालू है। मेडिकल हमारा पूरा टाइम चालू है। ये सब चीज़ हम लोग ने की है तो I think हम लोग को कुछ वो तरीके से कुछ तकलीफ़ नहीं आई। सरकार से कुछ मदद आएगी फिर हम लोग उनको देंगे, इसके लिए हम लोग कोई भी रुके नहीं है। हम लोग अपनी तरीके से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि गांव के कोई भी आदमी को किसी तरह की तकलीफ़ ना हो। इसके बावजूद यहाँ पे कम से कम, अ, 400-500 के ऊपर फैमिलीज़ रहती है जो कि यहाँ के नहीं है, वो बाहर देश से आए, कुछ कड़िया काम करने के लिए आते हैं और जरी का काम करने के लिए आते हैं, काफ़ी लोग हैं वो खाड़ी पट्टे में रहते हैं। हम लोगों के गांव के, हम लोगों के मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे गांव वालों ने उनके खाने का भी अरेंजमेंट किया है। रोज़ 400-500 पैकेट हम लोग वहाँ के बांटते हैं, दोपहर में, शाम में, ये दोनों समय में हम लोग उनको खाना देते हैं। इसके बावजूद गांव में रहने वाले काफ़ी लोग हैं ऐसे हैं कि वो लोग खुद घर पे खाना बनाते हैं और भी जैसे हम लोग घर पे खाना खाते हैं वैसा मच्छी, मटन, चिकन ये सब चीज़ भी उनको खिलाते हैं हम लोग।
सर, लेकिन अभी जब से लॉकडाउन हुआ है तब से शायद फिशरिंग बंद हो गई होगी आप लोग की।
हम्म, बराबर है।
हाँ, तब से फिशरिंग बंद हो गई है, तो फिर बहुत सारे ऐसे लोग होंगे आपके इलाके के अंदर जिनकी फिशरिंग पे ही जो है उनका घर चलता है। तो ऐसे हालात के अंदर
देखो, अभी ये गांव में सत्तर टक्के से ज़्यादा लोगों का फिशरिंग का मेन बिजनेस है और काफ़ी सारी फैमिली फिशिंग पे ही डिपेंड है। इसके बावजूद भी काफ़ी लोगों ने ये डिसीजन लिया कि हम लोग मार्केट बंद रखेंगे, क्योंकि अगर मार्केट चालू रहेगा तो CHEETA CAMP के लोग मार्केट में आएंगे, शिवाजी नगर के आएंगे, TROMBAY के और भी कहीं से भी बाहर से, क्योंकि यहाँ पे मच्छी ताज़ी मिलती है जो सब लोग को फेमस है। ये सब जो आने वाला जो प्रॉब्लम है वो रोकने के लिए हमारे गांव के ही लोगों ने, जो मच्छी का व्यवसाय करते हैं, महिलाओं ने खास करके, उन्होंने खुद होकर डिसीजन लिया कि हम लोग तीन तारीख तक ये हम बंद रखेंगे। आ, हम लोग ने किसी ने भी हम लोग ने उनको प्रेशराइज नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, उन्होंने खुद होके ये डिसीजन लिया और ये गांव के भलाई के लिए डिसीजन लिया। अभी उनका जो प्रॉब्लम होगा उसका प्रॉब्लम सॉल्व करने की जवाबदारी हम लोग पे है, वो हम लोग किसी ना किसी तरीके से वो सॉल्व करेंगे, उनको कोई भी तकलीफ नहीं होगी, इसकी हम लोग पूरी तरह से ये लेंगे। दूसरी चीज़ ऐसी है कि हम लोग खाली ये तो चीज़ जो डेली है इसका हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी ये हम कर रहे हैं, इसके बावजूद ये कोरोना आगे नहीं फैले इसके लिए हम लोग ने गांव में जो हमारे खासदार है जो RAHUL SHEWALE जी, उनके माध्यम से ये पूरा हम लोग ने केमिकल फवारनी किया है। पूरे गांव में हम लोग ने केमिकल फवारनी किया, सब गांव के लड़के लोग ने हमारे साथ में थे, हर एक गली गली में जाके किया। और आज हम लोग ने मेडिकल कैंप रखा हुआ है, जो हमारा एक तेरेश्वर ग्राउंड है वहाँ पे मेडिकल कैंप रखा है, आज ही वो चालू हुआ है मेडिकल कैंप। हम लोग ये कोशिश करेंगे कि घर एक घर का एक एक बच्चा और एक एक बूढ़ा सब चीज़ सब लोग अपना मेडिकल चेकअप करके ले। आज 200
तो ये मेडिकल कैंप आपने फ्री में रखवाया या इसके कुछ चार्जेस वगैरह?
ये फ्री में नहीं, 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 ये टोटली फ्री में है। हमारे खासदार RAHUL SHEWALE जी के माध्यम से ये जो कैंप रखा हुआ है। हमारे सब वॉलंटियर्स वहाँ पे सब लोग को घर से बुला के ये कर रहे हैं। आज ये सब अरेंजमेंट करके थोड़ा लेट चालू हो गया। आज 240 लोगों को, 240 लोगों ने अपना चेकअप करा के लिया। हमको आशा है कि कल हम लोग कम से कम हज़ार से डेढ़ हज़ार लोगों का मेडिकल चेकअप कंप्लीट करेंगे। आज भगवान की दया से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज तक, मतलब आज के पूरे दिन में और इतने दिन के पूरे हिस्ट्री में हमारे गांव में एक भी कोरोना का पॉजिटिव पेशेंट मिला नहीं है। और हम आई एक वीरा से प्रार्थना करते हैं कि ऐसी ही परिस्थिति यहाँ पे रहे और हम सबको यहाँ से अच्छी तरीके से हम ये सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। यही आपसे सब ये करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ, आप सदा हमारे साथ में रहो।
रिक्वेस्ट है।
कुछ भी ये रहेगा हम आपको बात करेंगे। एनजीओ की माध्यम से बाकी के लोगों से भी हमको मदद आ रही है, उनका भी हम लोग धन्यवाद करते हैं हमारे पूरे गांव की तरफ से।
ऐसे हालात में सर आप लोग को कहीं से हेल्प आ रही है, जैसे हम बीएमसी है, फिर खासदार आमदार, ऐसा कुछ आप लोग को वहाँ से कुछ?
नहीं, जैसा मैंने आपको बताया, पहले ही मैंने आपको बताया, मदद तो आ रही है, एनजीओ से आ रही है, खासदार से आ रही है, बीएमसी का भी रोज़ खाना आ रहा है, लेकिन हम लोग अपने तरीके, हम लोग किसी के ऊपर डिपेंड नहीं है। हम लोग एक बात बोल रहे हैं, हमारे खासदार रोज़ दिन में आके यहाँ से जाते हैं। आज मेडिकल कैंप रखा है, फवारनी रखा है, आज अनाज भी आके पड़ा हुआ है। इसके बावजूद हमारा एनजीओ जो गांव के है वो भाजी लाना, ये लाना, ये सब चीज़ हम लोग कर रहे हैं। एनजीओज है बाहर का, अभी आज भी हम लोग किसी सबके साथ संपर्क है। आज मैंने अभी थोड़ी देर पहले लायंस क्लब ऑफ मानखुर्द, जो लायंस क्लब ऑफ Trombay है, अणुशक्ति नगर का है, उनसे बात की है, उनसे से कुछ सामान आने का हम लोग कोशिश कर रहे हैं, लाने का कोशिश कर रहे हैं। ऐसे सब जगह से हम, हम लोग कोशिश करते रहे हैं। और ये लॉकडाउन कभी तक बढ़ेगा ये किसी को मालूम नहीं। हम अपनी तैयारी में पूरे जुड़े हैं और जुड़े रहेंगे।
देख सकते हैं हम गणेश चैरिटेबल ट्रस्ट जो यहाँ पे एक गांव के अंदर जो मौजूद है, उन्होंने किस तरीके से अपनी खिदमत को अंजाम देने की कोशिश की है। आइए हम और एक साथी है उनसे भी जानना चाहेंगे। सर, कुछ चीज़ें शायद रह गई होगी, कोई खिदमत और भी इसके अलावा जो आप लोग करना चाह रहे हो, या फिर आने वाले दिन में ये लॉकडाउन और बढ़ सकता है, ये हालात जो है और दिन ब दिन चेंज हो रहे हैं, तो उसके बारे में आपका कोई मैसेज वगैरह आपको देना चाहोगे?
पहला बात तो मैं मराठी में बात करूँगा।
कोई मसला नहीं।
हाँ, ये जो KOLIWADA हमारा गांव, ये पहली बात तो अशिक्षित समाज है। इसके लिए ये लोगों को संभाल के लेना बहुत मुश्किल होता है। बहुत बोलो तो बहुत मुश्किल होता है। वो लोग से वो लोग को बेसिक सब बताना पड़ता है कि कोरोना क्या है, उसका प्रिकॉशन क्या है, उसका सेफ्टी क्या है, ये सब। तो इसके लिए गांव में ऐसा हम लोग का ये सब यंग यूथ है, सब नए जवान लड़का लोग है, सब एक साथ मिलके हम लोग ने मेन रो गेट पे मेन अपना गांव का एंट्री है, उधर बैरिकेड्स लगाया है। फिर मच्छी मार्केट है, जो महिलाएं डेली डेली वेजेस वाली है, वो लोग ने खुद ने डिसीजन लिया कि नहीं बंद करो, किसको तकलीफ नहीं होना चाहिए।
देखिए सर ने भी जो है एक बातें हमारे सामने रखी कि किस तरीके से इन्होंने अपनी खिदमत को अंजाम देने की कोशिश की है। और मैं इन तमाम लोगों को जो है कॉन्ग्रेचुलेशन कहना चाहूँगा कि अपने गांव की सेफ्टी के लिए, अपने लोगों की सेफ्टी के लिए इन्होंने बहुत सारे इकदाम उठाए, जिसमें सब्जियां तरकारियाँ भी है, मेडिकल इशू भी है, जिसमें हाइजीनिक मामला भी है। ये सारी चीज़ों को लेकर इन्होंने बहुत सारी कोशिश, कोशिशों को अंजाम देने के लिए हमेशा जिद्दोजहद करते आ रहे हैं और ऐसे ही ये लोग अपने गांव की भलाई करते रहेंगे। मैं आप दोनों का शुक्रिया अदा करता हूँ LIMRA TIMES की तरफ से कि आप लोगों ने इन सारी बातों को हमारे दरमियान में रखा और हम आपकी बातें सरकार तक पहुँचाने की भी कोशिश करेंगे कि किस तरीके से आप लोग इकदाम उठा रहे हैं, आप हम तमाम लोगों के लिए जो है एक आइडियल भी हो। मैं LIMRA TIMES की तरफ से मोहम्मद यासीन, thank you.
तो मैं शेयर कीजिए और अच्छे चैनल को।